Hey everyone, this is Ravinder Negi और आप देख रहे हैं टोटली हिंदी में जानकारी। सो अगेन आज बात करने वाले हैं Axios के ऊपर। लास्ट की वीडियो में हमने जाना Axios है क्या, कैसे इंस्टॉल करते हैं अपने प्रोजेक्ट में, और React JS के साथ हमने उसकी इम्प्लीमेंटेशन की और हमने प्रैक्टिकल करके देखे उसके कुछ एग्जाम्पल और काफ़ी सारे फीचर हमने जाने। तो उसी का एक फीचर आज हम डिस्कस करने वाले हैं, interceptor. तो पहले जानते हैं what is interceptor. Interceptor है क्या? Interceptor, Axios interceptor are function that Axios call for every request. इसका मतलब है कि जब भी Axios अपनी रिक्वेस्ट कॉल करता है, हर एक रिक्वेस्ट करता है, तो interceptor उसे ऑब्जर्व करता है, उसे प्रोविजन देता है, हमें एक प्रोविजन देता है टू मेथड के थ्रू उस रिक्वेस्ट को interceptor करने की, उस डाटा को ट्रांसफॉर्म करने की, और हम उन रिक्वेस्ट को या रिस्पॉन्स को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं और उनका यूज़ ले सकते हैं। तो आइए हम प्रैक्टिकल करके जानते हैं कि कैसे interceptor का यूज़ किया जा सकता है। तो चलते हैं कोड स्क्रीन की ओर। सो गाइज, मैंने पहले से ही ओपन कर रखा अपना VS Code editor और उसमें कर रखा अपना डमी प्रोजेक्ट जो कि हमने लास्ट की असाइनमेंट में भी यूज़ किया था। तो interceptor यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें ओपन करनी पड़ेगी npmjs.com, जो कि मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखी है। और जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा Axios और आप उस पैकेज में आ जाएंगे। पैकेज में आने के बाद हमें यहाँ पे इसके टेबल कंटेंट में जाना है। टेबल कंटेंट में हम फाइंड करेंगे interceptor जो कि यहाँ पे है, और interceptor पे क्लिक करेंगे तो interceptor वाले सेक्शन में आ जाएंगे। तो interceptor में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो interceptor इन्होंने यूज़ कर रखे हैं, ऐड कर रखे हैं, फर्स्ट रिक्वेस्ट के लिए और सेकंड रिस्पॉन्स के लिए। तो जो भी आपको चीज़ें intercept करनी है वो एक चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं या आप दोनों ही चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। तो मैं प्रैक्टिकली आपको दोनों ही चीज़ें यूज़ करके दिखाऊंगा। तो मैं इस कोड को कर लेता हूँ कॉपी और then हम जाते हैं वापस अपने इस एडिटर में, और यहाँ पे हम इसे पेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि ये कंपोनेंट है। हमें जो लास्ट टाइम हमने एक इंस्टांस बनाया था इंटर Axios का, वहाँ पे इसको यूज़ करेंगे ताकि ये कॉमन रहे सबके लिए। तो मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, और पेस्ट करते ही यहाँ पे Axios लिखा हुआ है, इसको एज it is भी छोड़ सकते हैं या फिर जो ये वाली API वाली हमने ऑब्जेक्ट बनाई है इसके साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये मैंने इसके साथ रिप्लेस कर दिया है इसको, और ये हमारा कोड अब हो गया है इम्प्लीमेंट के लिए तैयार। इसको एक बार इंस्पेक्ट भी करके देख लेते हैं। कोड मेरा ऑलरेडी चल रहा है, प्रोजेक्ट रन स्टेज में है। तो जैसे मैं इसे फ्रेश रिफ्रेश करता हूँ तो ये हमारा चल रहा है। तो अब चलते हैं यहाँ पे। तो इससे पहले कि हम interceptor यूज़ करें तो मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। interceptor जो यूज़ है यहाँ पे वो दो आर्ग्यूमेंट लेता है। फर्स्ट जो आर्ग्यूमेंट है कॉन्फ़िग का रिक्वेस्ट के केस में, और सेकंड आर्ग्यूमेंट है एरर या एक्सेप्शन हैंडलिंग के लिए। सेम केस अगर हम बात करें रिस्पॉन्स की, तो यहाँ पे भी जो एपीआई के थ्रू हमें रिस्पॉन्स मिलता है वो फर्स्ट ब्लॉक में आता है और सेकंड ब्लॉक एक्सेप्शन हैंडलिंग यानी कि एरर हैंडलिंग के लिए होता है, सेम एज रिक्वेस्ट। तो ये दोनों सिंपल सी चीज़ें हैं। I hope कि आपको ये क्लियर हो चुकी होंगी। अब हम बात करते हैं कि रिक्वेस्ट को intercept कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लिखते हैं कंसोल लॉग, और जो इस कॉन्फ़िग में है वो हम एक बार प्रिंट करके देख लेते हैं कि आखिर इसमें है क्या। तो जैसे ही मैंने इसको लिखा यहाँ पे कंसोल लॉग, और उसके बाद वापस यहाँ पे जाते हैं इंस्पेक्ट में और देखते हैं कि ये काफ़ी सारी ऑब्जेक्ट हमारे पास स्क्रीन में आ रहे हैं। तो इस ऑब्जेक्ट में से मैं हेडर्स में कुछ ऐड करना चाहूँगा या इसी ऑब्जेक्ट में कुछ ऐड करना चाहूँगा, यानी कि उसे intercept करना चाहूँगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Javascript का ऑब्जेक्ट की कीवर्ड लेना है। उसके बाद लिखोगे आप असाइन, ऑब्जेक्ट में मैनिपुलेट करने के लिए असाइन, और यहाँ पे हम लिख देते हैं कॉन्फ़िग, और अब उस कॉन्फ़िग में हमें कुछ ऐड करना है। सपोज मुझे टेस्ट एक ऑब्जेक्ट मुझे करना है और वहाँ पे मैं कुछ नंबर दे देता हूँ, और अब इसे कंसोल करके भी देख लेते हैं और यहाँ पे जाके भी देख लेते हैं कि क्या। तो जैसे ही हमने यहाँ पे इसको कंसोल करके देखा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो टेस्ट हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है, यानी कि अब ये रिक्वेस्ट हमारी intercept हो चुकी है। इसी के साथ मैं अगर हेडर्स में जाऊँ तो हेडर्स में मैं डॉट हेडर्स मैंने लिखा क्योंकि कॉन्फ़िग के अंदर हेडर्स आ रहा है, तो हेडर्स में गए हम और इसको भी एक बार रिफ्रेश करके देख लेते हैं। तो हेडर्स में गए तो आपको यहाँ पे टेस्ट नज़र आएगा। टेस्ट यहाँ पे क्यों नहीं आया, वन सेकेंड, अगर मैं लिखता हूँ एपीआई देन अब देखते हैं। ओ आ चुका है, हमने ध्यान नहीं दिया। आ, ये देखो यहाँ पे टेस्ट एपीआई हमारा आ रहा है। अगर मैं इसे टेस्ट भी करता हूँ देन अभी भी ये आ रहा है। तो ये हमारी रिक्वेस्ट intercept हो चुकी है। सेम एज अब हम यही चीज़ रिस्पॉन्स के केस में करते हैं। रिस्पॉन्स को भी हम करते हैं intercept और रिस्पॉन्स को भी प्रिंट करा के देख लेते हैं पहले कि रिस्पॉन्स में क्या चीज़ आ रही है।
तो रिस्पॉन्स प्रिंट करा के देखा तो ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये चीज़ें रिस्पॉन्स में आ रही हैं, ऊपर वाली चीज़ रिक्वेस्ट के लिए, कॉन्फ़िग डेटा हेडर्स रिक्वेस्ट, ये सारी रिस्पॉन्स के केस में आ रही है। तो अब हमें भी यहाँ पे कुछ एक एडिशनल करना है। मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक ऑब्जेक्ट बन जाए हमारा कॉन्फ़िग में, नो सॉरी यहाँ पे आएगा रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स में एक ऑब्जेक्ट बन जाए। तो यहाँ पे हम रिस्पॉन्स लिख लेते हैं। तो रिस्पॉन्स लिखा, अगेन यहाँ पे टेस्ट मैंने डाल दिया है, यस अब फाइन है। और यहाँ पे देख लेते हैं कि अब यहाँ पे क्या चीज़ है। तो आप देख सकते हैं कि टेस्ट यहाँ पे भी ऐड हो चुका है। और अब मुझे क्या करना है, इस डाटा को इस टेस्ट में डालना है और कुछ मैसेजेस भी डालने हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, तो रिस्पॉन्स ऐसा ही रहेगा। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ डाटा, और डाटा से पहले इस डाटा में एक काम करते हैं, इस डाटा में हम एक और ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। यहाँ पे ले लेते हैं लिस्ट, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिस्पॉन्स डॉट डाटा, और लिस्ट के अंदर ही मैं एक और एक और की बना लेता हूँ, like message user list message रख लेता हूँ। और अब इसे थोड़ा सा प्रिंट करके देखते हैं तो अब हमारे पास एक्चुअल में है क्या। तो अब इसने हमें एरर दे दिया, वो कोई बात नहीं है, बट यहाँ पे देखते हैं कि हुआ क्या है। यहाँ पे आप ध्यान से देखना पहले क्या आ रहा था और अब क्या आ रहा है। मैंने क्या किया, जो एग्जिस्टिंग डाटा आ रहा था उस डाटा का एक ऑब्जेक्ट बनाया और उसको री मैनिपुलेट कर दिया और उसमें लिस्ट ऐड कर दिया और देन मैसेजेस। तो यहाँ पे जो रिस्पॉन्स था वो हमने टोटली मैनिपुलेट कर लिया है। यहाँ पे अगर नेटवर्क टैब में जाके आप देखेंगे यहाँ पे क्या था, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ क्या रहा है, यहाँ पे हमारे पास मेन डाटा में ही सब कुछ आ रहा है। जबकि अगर आप यहाँ पे देखो तो डाटा में वो चीज़ आ रही थी जो आपको नेटवर्क टैब में दिख रही है रिस्पॉन्स के केस में, बट मैंने क्या किया कि उस डाटा को अगेन दोबारा ऑब्जेक्ट असाइन से उसके अंदर की वैल्यू लिस्ट में डाल दी और देन मैसेज भी मैंने ऐड कर दिया एडिशनल। तो इस तरह से आप रिस्पॉन्स को मैनिपुलेट कर सकते हैं और रिक्वेस्ट को भी मैनिपुलेट कर सकें। तो ये तो था मैनिपुलेशन का काम या interceptor का काम। अब interceptor का एक और जगह हम बड़े अच्छे से यूज़ ले सकते हैं, वो है कोई स्पिनर या ग्लोबल, जो कि पूरे पेज पे हम लोडिंग लगानी होती है कि कब हमारी रिक्वेस्ट चली और कब वो एंड हुई। जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखें कि अगर हम रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे पेज अभी कुछ हमें दिखा नहीं रहा है। तो कोई भी अगर आपकी ऐप में रिक्वेस्ट, ये मैटर नहीं करेगा कि वो कहाँ से चली, कहीं से भी चलती है, उस केस में आपका जो ये स्पिनर है या लोडिंग है वो फायर हो जानी चाहिए या चलनी चाहिए। तो इसका भी एक प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। इस सारे कोड को मैं कर देता हूँ रिमूव, इसको भी मैं कर देता हूँ रिमूव। तो वापस स्क्रीन पे चलते हैं तो ये बिल्कुल परफेक्टली हमारा पहले की जैसा चल रहा है। और अब स्पिनर लगाने के लिए मैंने एक साइट ओपन कर रखी है, projects dot Lucas dot me करके है, उसमें काफ़ी सारे स्पिनर हैं। तो इन स्पिनर को यूज़ करके हम अपने साइट में स्पिनर लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसका बैकग्राउंड मैं कर लेता हूँ वाइट, यस इट्स फाइन। और यहाँ पे हम इस स्पिनर को यूज़ करेंगे, तो इसका कोड मैं कॉपी कर लेता हूँ। इसको जैसे ही कॉपी किया तो ये कोड हमें लगाना कहाँ है, ये कोड हमें लगाना है public dot J S, sorry public folder में, और वहाँ ओपन करेंगे हम index dot H T M L, और यहाँ पे हमें लिखना है स्टाइल, और इस कोड को हमें कर देना है यहाँ पे पेस्ट। तो ये पेस्ट हो गया। ऊपर इन्होंने एक और डिव बना रखी है, उसको भी हमें कॉपी करना पड़ेगा, और अगेन यहाँ पे हम जाएंगे और इसको भी कर देंगे पेस्ट। और अब अपने पेज को थोड़ा देख लेते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे स्पिनर हमारा चल चुका है, बट साथ में डाटा भी आ रहा है। अब हमें करना क्या है, जब हमारी रिक्वेस्ट फायर होगी तो ये वाला स्पिनर चलेगा, जैसे ही हमारे पास रिस्पॉन्स आ जाएगा तो ये स्पिनर हट जाएगा और ये वाला ब्लॉक हमें दिखने लगेगा। तो उसके लिए एक थोड़ी सी और चीज़ इसमें करनी पड़ेगी। मैं एक और क्लास ले लेता हूँ या एक आइडेंटिफायर ले लेता हूँ, ओवरलैप। ओवरलैप का एक या ओवरले भी ले सकते हैं। ले का मैंने एक ले लिया आइडेंटिफायर, और इसमें मैं क्या करता हूँ, बैकग्राउंड कलर में मैं वाइट कर देता हूँ, ओके। और यहाँ पे इसके बाहर ही मैं क्या करता हूँ, एक चीज़ करता हूँ इसको और इसमें ले लेता हूँ आईडी आइडेंटिफायर जो कि हमने ओवरलैप बना रखा है। तो इस ओवरलैप को हमने यहाँ पे लिख लिया और अब इम्पैक्ट देखते हैं इसका कुछ। तो इसका कोई इम्पैक्ट आपको ख़ास नज़र नहीं आ रहा है और अब देखना कि क्या इसमें हो सकता है। तो ओवरलैप लिखा मैंने यहाँ पे, पोजीशन इसकी कर लेते हैं हम एब्सोल्यूट, और देन यहाँ पे हम पोजीशन हमने कर दी, विड्थ भी कर लेते हैं इसकी, विड्थ हंड्रेड परसेंट और हाइट भी हंड्रेड परसेंट। तो विड्थ और हाइट दोनों ही हंड्रेड परसेंट हो चुकी हैं। और यहाँ पे इसको टॉप एंड बॉटम भी मैं ज़ीरो दे दूंगा। तो ठीक है, ये सही चल रहा है। इसको अगर फिक्स्ड करके देखते हैं तो तब क्या, यस फिक्स्ड ही करना पड़ेगा, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। फिक्स से ये काम आपका चल पड़ेगा। तो ये वाली प्रॉपर्टी आपको यहाँ पे कर देनी है सेट, ताकि आपका ओवरले बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास डाटा आ चुका है, सॉरी विड्थ हाइट यहाँ पे मिस हो चुकी है, तो हाइट को अगेन दोबारा लिख लेते हैं। यस, परफेक्टली वर्क कर रहा है। आपने देखा कि ये स्पिनर हमारा बिल्कुल सही से चल रहा है। तो अब एक चीज़ करते हैं, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहीं पे करके देख लेते हैं। हमें करना है कि जहाँ पे ये रिक्वेस्ट जा रही है, ये मैंने रिफ्रेश किया तो रिक्वेस्ट गई, जैसे ही रिक्वेस्ट गई तो ये स्पिनर एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए और जैसे ही हमारे पास रिस्पॉन्स आया ये स्पिनर हट जाना चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा देखते हैं। तो यहाँ पे जाएंगे हम, क्योंकि ये वाला रिक्वेस्ट का पार्ट, पार्ट है। अगर आपको यहाँ पे कंसोल करके दिखाऊं तो आपको पता लग जाएगा। आर ई क्यू लिख लेते हैं यहाँ पे, यानी कि रिक्वेस्ट, और यहाँ पे जाते हैं वापस, यहाँ पे आर ई एस यानी कि रिस्पॉन्स। तो दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे हम। तो यहाँ पे कंसोल पे गए और इसको क्लियर करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि पहले रिक्वेस्ट गई और देन फिर हमारे पास रिस्पॉन्स आए, यानी कि रिक्वेस्ट गई तो ये स्पिनर चल जाना चाहिए, रिस्पॉन्स आ गया तो ये स्पिनर बंद हो जाना चाहिए। तो अब हमें यहाँ पे लिखना क्या पड़ेगा, हम यहाँ पे लिखते हैं Javascript की simple property document dot get element by ID, और आप क्वेरी सिलेक्टर भी का यूज़ कर सकते हैं, मॉडर्न टेक्निक है। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना पड़ेगा, ओवर ले जो जो कि हमने वहाँ पे यूज़ किया है आइडेंटिफायर के लिए, और यहाँ पे स्टाइल और देन डिस्प्ले, क्योंकि डिस्प्ले प्रॉपर्टी होती है शो हाइड करने के लिए सीएसएस में, और यहाँ पे हमें इसको लिखना है ब्लॉक, ओके। और एक और चीज़ मुझे करनी पड़ेगी यहाँ पे, इसको बाय डिफ़ॉल्ट जो इसकी वो है उसको भी हम हाइड कर लेते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट ये चली नहीं, तो इसको अभी मैं नहीं चलाऊंगा। तो अब इसको चला के देखते हैं क्या इम्पैक्ट आता है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने इसको रिफ़्रेश किया तो रिक्वेस्ट गई, रिस्पॉन्स आया, कोई स्पिनर हमारा एग्जीक्यूट नहीं हुआ। और आप यहाँ पे आप देखिए, ये मैं इसको कर देता हूँ ब्लॉक, और आप यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट गई, रिस्पॉन्स भी आ गया, तब ये स्पिनर चल रहा है, हमें डाटा नहीं दिख रहा। तो अब मैं इसको करूँगा कॉपी और यहाँ पे जाके मैं इसको कर लेता हूँ पेस्ट। अब यहाँ पे क्या हुआ, रिक्वेस्ट गई, रिस्पॉन्स भी आया, तो ये दोनों के केस में ब्लॉक ब्लॉक है, यानी कि दोनों केस में ये विजिबल है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, रिस्पॉन्स के केस में इसको करना है नन। जैसे ही हमारे पास रिस्पॉन्स आए साथ के साथ ये स्पिनर गायब हो जाए। तो ऐसा ही हुआ है। अब अब हम इसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं कि एक्चुअल में हुआ क्या है। इसको कर लेता हूँ क्लियर, इसको करता हूँ रिफ्रेश। तो आप जैसे स्पिनर चला, रिस्पॉन्स आया और स्पिनर गायब। बड़ा ही फ्रीक्वेंट चेंज हो रहा है, बड़ी ध्यान से देखो आप। स्पिनर चला, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स आया और स्पिनर बंद, फिर स्पिनर चला, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स गई और स्पिनर बंद। तो ये ऐसे हमारा intercept वर्क करता है। आप इसका मल्टीपल यूज़ ले सकते हैं intercept करने के लिए, जो भी आपको करना है इन दोनों ब्लॉक में आप कर सकते हैं, रिक्वेस्ट में और रिस्पॉन्स में। इस तरह से आप ग्लोबल स्पिनर लगा सकते हैं, लोडिंग लगा सकते हैं अपनी ऐप में। बट अगर आपको कंपोनेंट लेवल पे लोडिंग लगानी है, स्पिनर लगाना है, स्केल्टन लगाना है, तो आपको वो खुद हैंडल करना पड़ेगा कंपोनेंट लेवल पे। वो आप इस केस में या टॉप लेवल पे हैंडल नहीं कर पाएंगे interceptor से। आपको हर रिक्वेस्ट की जो कॉल होती है उसमें वो चीज़ हैंडल करनी पड़ेगी। बट अगर आपकी रिक्वायरमेंट है ग्लोबल कि आपने ग्लोबल स्कैंटर लगाना है या लोडिंग लगानी है, स्पिनर लगाना है या interceptor करना है, तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है Axios का और आई होप कि आप इसको यूज़ करेंगे। इसके अलावा अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है, डाउट है, तो प्लीज़ मुझे मेल कर सकते हैं me at the rate Ravinder Negi dot com पर, और आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं आपके जो भी सुझाव हैं। मैं आपके सुझावों के ऊपर फीडबैक और रिप्लाई ज़रूर दूंगा, इवन कि मैं आपके मेल का रिप्लाई भी ज़रूर करूंगा। इसी के साथ मैं विदा लेना चाहूँगा इस वीडियो में, और नेक्स्ट की वीडियो में आपको बताऊंगा रिकॉल के बारे में कि अगर आपका जो एपीआई वो फेल हो जाती है टोकन के केस में, मान लो आप यहाँ पे तो हमने एक ग्लोबल एपीआई थी, सीधा ही कॉल हो गई है, बट ऑथेंटिकेशन एपीआई के केस में हमारा टोकन एक्सपायर हो गया, तो उस जो एग्जिस्टिंग जो हमारा प्रोसेस चल रहा था उसको हम डिस्टर्ब किए बिना दोबारा से कैसे कॉल कर सकते हैं, बिना इनपुट लिए हुए हम कैसे कॉल कर सकते हैं। तो रिकॉल वाला चैप्टर देखना मत भूलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत काम आने वाला है। और ये वाला चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत काम आने वाला है। इसी के साथ विदा लेना चाहूँगा। करते रहिए और सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मचाते रहिए React JS में धूम। Thank you so much, have a good day.